हेलो दोस्तों, चलिए अब वीडियो पार्ट थ्री डिस्कस करते हैं, थर्ड क्वेश्चन, ठीक है। पिछले दो पार्ट और दो क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं। प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, वहाँ जाके आप सारे वीडियोस इसके बाद के इसके पहले के वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। Resident and scope of total income. Third आप जो है क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही सिंपल है। पहले दो अगर वीडियोस आपने अच्छे से देख लिए, कौन से पढ़ लिए, तो सीधी सी बात है, बहुत ही सिंपल है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि मिस्टर बी जो है उनका आपको जो है रेसिडेंशियल स्टेटस बताना है और उनके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि 2021-22 के लिए जो है 70 डेज़ वो स्टे करते हैं इंडिया में, 2021 के लिए 150, 1920 के लिए 90 डेज़, 18-19 के लिए 60 डेज़ और 17-18 के लिए 55 डेज़। इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है और पूछा है कि क्या वो रेसिडेंट है 2022-23 के लिए। तो हमने देखिए रेसिडेंट है या नहीं है, इसके लिए हमने कुछ इन्फॉर्मेशन, हमने जो प्रोविज़न पढ़ी थी, क्या थी वो प्रोविज़न कि प्रीवियस ईयर में 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा स्टे होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में अगर मैं देखूँ तो प्रीवियस ईयर मतलब कि 21-22 और वहाँ पे तो 70 डेज़ है, तो पहली जो कंडीशन है वो फुलफिल नहीं होती क्योंकि 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए था, जो यहाँ पे फुलफिल नहीं हो रही है। तो यहाँ पे दूसरी कंडीशन भी थी हमारे पास कि अगर वो फुलफिल हो जाए तो भी काम हो जाएगा। कौन सी थी कि प्रीवियस फोर ईयर का आपको डेज़ का टोटल लेना है, लेकिन याद रहे कि प्रीवियस ईयर में जो है सिक्सटी डेज़ या फिर उससे ज़्यादा डेज़ इंडिया में स्टे होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो इस क्वेश्चन में तो हाँ जी प्रीवियस ईयर में सिक्सटी डेज़ से ज़्यादा है, मतलब कि सेवन डे डेज़ यहाँ पे दिए गए, तो आधी कंडीशन तो फुलफिल हो रही है। उसके बाद क्या था कि प्रीवियस फोर ईयर का जो टोटल है थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो आइए कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अगर मैं कैलकुलेशन करूँ तो previous preceding previous four year, ठीक है, सेवेंटी डेज़ ये फुलफिल हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रीसीडिंग प्रीवियस फोर ईयर का जो टोटल है वो थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर मैं टोटल लगाऊँ one fifty days, one fifty plus ninety plus sixty plus, तो यहाँ पे आपका आंसर आ रहा है थ्री फिफ्टी फाइव डेज़। क्या आ रहा है? थ्री फिफ्टी फाइव डेज़। तो थ्री फिफ्टी फाइव डेज़ आपका आ रहा है, मतलब कि ये कंडीशन भी फुलफिल नहीं हो रही है। कौन सी हमारी सेकंड कंडीशन भी फुलफिल नहीं हो रही है, मतलब कि दोनों कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है। सीधी सी बात है वो नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया होगा कि he does not satisfy the basic condition, ठीक है, therefore he is a non resident for previous year, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी बात है।